सुप्रभात बच्चों, आज हमारा हिंदी का पीरियड है। हिंदी के पीरियड में आज हम पाठ दस पढ़ेंगे, जिसका नाम है कौन कितना ताकतवर। बच्चों, कभी भी अपनी ताकत पर घमंड नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब जिसको घमंड हो जाता है उसके सारे गुण क्या होते हैं, खत्म हो जाते हैं। इस पाठ में यही बताया गया है कि शेर को क्या हो गया था, घमंड हो गया था, लेकिन उसे ये नहीं पता था कि उससे भी कोई ताकतवर है। यहाँ देखिए, हम इस चैप्टर को रीड करेंगे। गंगा के किनारे वन में एक घमंडी शेर रहता था। वह सदैव वन के जानवरों को डराया धमकाया करता था। एक दिन वह वन में घूम रहा था, तभी सामने से उसने एक भैंस को आते देखा। शेर ने सोचा, आज तो खाने का अच्छा प्रबंध हो जाएगा। भैंस नज़दीक आई तो शेर ने पूछा, तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो? भैंस बोली, क्या बताऊँ महाराज, जब तक मैं दूध देती थी मेरे मालिक मुझे चारा खिलाता था। जब मैंने दूध देना बंद कर दिया तो उसने मुझे घर से निकाल दिया। शेर ने पूछ पूछा, कौन है मालिक? पेज टर्न करो। पेज नंबर सेवेंटी थ्री पर देखिए। आदमी भैंस ने जवाब दिया और फिर भागने लगी। शेर को भैंस का ध्यान नहीं रहा ध्यान नहीं रहा। वह सोचने लगा कि भैंस इतनी भारी है, फिर भी आदमी से डरकर भाग रही है। लेकिन बेचारे शेर ने जन्म से ही कभी आदमी को नहीं देखा था। वह क्या जानता उसकी ताकत, वह तो अपने को ही ताकतवर समझ बैठा था। तभी उसे एक गधा तेजी से दौड़ता हुआ आता दिखाई दिया। शेर ने गधे को रोककर पूछा, क्यों गधे भाई, इतनी तेजी से क्यों भागे जा रहे हो? गधे ने कहा, महाराज, जब तक मैं बोझ ढो सकता था तब तक मेरे मालिक ने मुझे अपने घर पर रखा। जब बूढ़ा हो गया तो मुझे डंडे मारकर घर से निकाल दिया। शेर ने पूछा, तुम्हारा मालिक कौन है? गधे ने जवाब दिया, आदमी। महाराज, वह बहुत ताकतवर है। ऐसा कहकर गधा फिर भागने लगा। सिर शेर का दिल धक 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 करने के करने लगा कि वह कौन सा जानवर है जो मुझसे भी ज़्यादा ताकतवर है, जिसका नाम आदमी है। मैं एक बार आदमी से ज़रूर मिलूंगा। ऐसा सोचकर शेर आगे चलने लगा। तभी उसे सोनी लोमड़ी भागती हुई आती दिखाई दी। शेर के पास आकर उसने कहा, महाराज, जल्दी से जल्दी से भाग चलो, आदमी आ रहा है। पेज टर्न करो। पेज नंबर सेवेंटी फोर पर देखो। आदमी का नाम सुनते ही शेर का माथा ठनका। उसने सोनी लोमड़ी से कहा, कहाँ है आदमी? उसे देखना चाहता हूँ मैं। उसी समय सामने से सामने से उन्हें श्यामू मछुआरा हाथों में जाल लिए आता दिखाई दिया। सोनी लोमड़ी ने शेर से कहा, महाराज, ताकतवर आदमी यही है। शेर पहले तो झिझका, फिर वह अचानक झाड़ी से निकलकर श्यामू मछुआरे के सामने आ गया। श्यामू मछुआरा अपने सामने शेर को देखकर घब देखकर घबरा गया। वह शेर से बचने का उपाय सोचने लगा। उसके दिमाग में एक तरकीब आई। श्यामू ने जाल को घुमाते हुए शेर के ऊपर फेंका।
जाल सीधा शेर पर जाकर गिरा और शेर उसमें फंस गया। अब श्यामू डंडा लेकर शेर को मारने लगा। बेचारा शेर आदमी से भिड़ने चला था और अब डंडे खा रहा था। मार खा खा कर शेर आधे मुंह गिर पड़ा। उसने अब कभी भी घमंड न करने की कसम खाई। बच्चों, घमंड कभी नहीं करना चाहिए, घमंड करना अच्छी बात नहीं होती है, है ना। यही इस चैप्टर में बताया गया है। ओके, अब हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। गंगा के देखिए बहुविकल्पीय प्रश्न, गंगा किनारे वन में कौन रहता था? शेर, गधा, भैंस या सामू? कौन रहता था बच्चों? शेर रहता था। भैंस भैंस को घर से किसने निकाल दिया था? शेर ने, गधे ने, लोमड़ी ने या आदमी ने? आदमी ने। श्यामू के पास क्या था? जाल था, गधा था, भैंस था, चारा था? जाल था। शेर ने क्या कसम खाई? दूध पीने की, घमंड न करने की, वन में रहने की या शिकार न करने की? घमंड न करने की। बच्चों, अब हम प्रश्न उत्तर करेंगे जो कि हम अपनी कॉपी में करेंगे। ओके, देखो बेटा, प्रश्न नंबर क है हमारा, शेर का स्वभाव कैसा था? तो उत्तर क्या है? शेर का स्वभाव घमंडी था। प्रश्न नंबर दो देखो, प्रश्न नंबर दो है, भैंस किससे डरकर भाग रही थी? उत्तर है, भैंस आदमी से डरकर भाग रही थी, है ना। शेर, प्रश्न नंबर तीन है, शेर अपने आप को क्या समझ बैठा था? उत्तर है, शेर अपने आप को ताकतवर समझ बैठा था, है ना। अब प्रश्न नंबर चार है, सोनी लोमड़ी ने शेर से क्या कहा? तो उत्तर है, सोनी लोमड़ी ने शेर से कहा, महाराज भाग चलो, आदमी आ रहा है। बच्चों, प्रश्न बुक से पेज नंबर सेवेंटी फाइव और सेवेंटी सिक्स से देखकर लिखना, ओके। और उत्तर इसमें से देखकर लिखना, ओके बच्चों। आज ये हमारा चैप्टर यहीं पर ख़त्म हो रहा है। इसे अपनी कॉपी में नोट कीजिएगा, लर्न कीजिएगा और इस पेज के पिक हमें ग्रुप में सेंड कीजिएगा।